Hello students, good morning. कैसे हैं आप लोग? Preposition के आज की सीरीज़ में हम लोग use of to, use of by, use of with और use of within का अध्ययन करेंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पर्पज़ से, कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्पज़ से भी और आपके हाई स्कूल और इंटर के बोर्ड एग्जाम के पर्पज़ से भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसको हम लोग पढ़ेंगे, डिटेल में जानेंगे, इसका हिंदी उच्चारण क्या होता है, इसका हिंदी अर्थ क्या होता है, इसको english में कैसे हम लोग उसको ट्रांसलेट करते हैं, इसको कैसे यूज़ करना होता है। तो preposition क्या होता है थोड़ा फिर से एक बार चर्चा कर लेते हैं। तो preposition वह शब्द होता है जो किसी संज्ञा या सर्वनाम के पहले आकर उसका संबंध दूसरी संज्ञा या सर्वनाम से प्रकट करता है। तो स्टूडेंट्स इसको english में कैसे डिफाइन कर सकते हैं, इसका english में डिफिनेशन क्या हो सकता है? A preposition is a word placed before a noun or pronoun to show its relation between या to show its relation with another noun or pronoun. तो जैसे हमने अभी तक इन का प्रयोग पढ़ लिया है, एट का प्रयोग पढ़ लिया है, ऑन, अपान, ओवर और इनटू का प्रयोग हम लोगों ने सीख लिया है। तो आज की क्लास में हम लोग पढ़ने वाले हैं use of to. To क्या होता है, टू का प्रयोग हम लोग कैसे करेंगे, आज की क्लास हम लोग इसको जानने वाले हैं। तो स्टूडेंट्स टू का हिंदी में अर्थ होता है को, टू मीन्स को। पहला नंबर इसका है जैसे स्थान के लिए जहाँ पर गति हो। टू का प्रयोग हम लोग कहाँ पर करते हैं, स्थान के लिए जहाँ पर गति होती है उसके लिए हम लोग टू का प्रयोग करते हैं। और टू का हिंदी में उच्चारण होता है, हिंदी अर्थ होता है को। जैसे एग्जाम्पल लिखा है, Sita is, Sita will go to temple, Sita मंदिर जाएगी या मंदिर को जाएगी। यहाँ पर को देखिए, सीता मंदिर जाएगा था, सीता मंदिर को जाएगी ना, तो टू मीन्स को होता है, लेकिन यहाँ पर लिखा नहीं गया है, तो वो एक प्रकार से हिडन है। तो Sita will go to temple, Sita मंदिर जाएगी। उसी प्रकार से नाइन, नाइनटीन नंबर एग्जाम्पल है, the students are going to their school, विद्यार्थी अपने विद्यालय जा रहे हैं या विद्यार्थी अपने विद्यालय को जा रहे हैं, ठीक है ना, को जा रहे हैं। इसको, इसका हिंदी में लिखना कोई अनिवार्य नहीं है। विद्यार्थी स्कूल को जा रहे हैं, विद्यालय को जा रहे हैं या विद्यार्थी अपने विद्यालय जा रहे हैं। तो इस प्रकार से टू को प्रयोग हमने सीखा। यूज़ ऑफ by सीखते हैं। by का प्रयोग क्या होता है? by मीन्स होता है से साथ द्वारा, by मीन्स होता है द्वारा। इसको पैसिव वॉइस में जानते हैं पहले, इसको पैसिव वॉइस में द्वारा होता है। जैसे a letter is written by me, मेरे द्वारा एक पत्र लिखा जाता है। A letter is written by me, पत्र मेरे द्वारा लिखा जाता है। A letter is written by me, मेरे द्वारा एक पत्र लिखा जाता है। ये किसमें है आपका? पैसिव वॉइस में बनाने के लिए होता है। पैसिव वॉइस में बनाने के लिए हम लोग इस प्रकार करते हैं। पैसिव वॉइस में हमेशा वर्ब अपनी थर्ड फॉर्म में होता है। सो ऑब्जेक्ट से स्टार्ट करते हैं, object plus verb plus subject इस प्रकार से बनता है। बाई का प्रयोग करते हैं, वर्ब हमेशा अपनी थर्ड फॉर्म में होता है। इसको मैं आगे चल करके पढ़ा दूंगा आपको डिटेल में। तो आज हम लोग जानते हैं बाई का प्रयोग करना। तो बाई को हिंदी में अर्थ होता है ता। इसको पैसिव वॉइस कैसे बनाएंगे? A letter is written by me, मेरे द्वारा एक पत्र लिखा जाता है। और एक और इसका अर्थ होता है by मीन्स तक, जिसे किसी निश्चित समय से पूर्व, किसी निश्चित समय से पूर्व भी हम लोग बाई का प्रयोग करते हैं। जैसे I shall come to you by ten o'clock, मैं तुम्हारे पास दस बजे तक आ जाऊंगा। टिल मीन्स तक भी होता है और by means I mean by means तक भी होता है और by मीन्स द्वारा भी होता है। I shall come to you by ten o'clock, मैं आपके पास दस बजे तक आ जाऊंगा। इस प्रकार से हमने जाना यूज़ ऑफ by. आइए हम लोग जानते हैं यूज़ ऑफ with का प्रयोग। यूज़ ऑफ with का प्रयोग कहाँ पर करते हैं? शॉर्ट टर्म में, बहुत शॉर्टकट में लेके चल रहा हूँ मैं आपको, बहुत डिटेल में ले जाऊँगा। अगर डिटेल में चलूँगा तो हम लोग एक एक टॉपिक को, एक एक to को और by को और with को ही एक एक पेज में पढ़ेंगे। दस दस मिनट की एक वीडियो होगी और आपको preposition ख़त्म करने में एक महीना लग जाएगा, जो कि ना अच्छा नहीं है। हमारे पास एग्ज़ाम के लिए बहुत कम वक्त बचा है। इन कम वक्तों में हम लोग कैसे शॉर्ट टर्म में, थोड़े शब्दों में या थोड़े टाइम में पूरी तैयारी कैसे कर सकते हैं, आज हम लोग ऐसा इसका प्रयास कर रहे हैं। तो जानते हैं with, with मीन्स होता है से, with मीन्स साथ भी होता है। पहले से के लिए समझते हैं। किसी यंत्र से पूर्व भी हम लोग with का प्रयोग करते हैं। क्या? किसी यंत्र से पूर्व हम लोग with का प्रयोग करते हैं। जैसे she cuts the mango with a knife. यहाँ पर नाइफ चाकू, चाकू क्या है? चाकू एक यंत्र है, तो यंत्र के पहले भी हमको with का प्रयोग करना पड़ता है, इसलिए लिखा हुआ है she cuts the mango with a knife, वह आम को चाकू से काटती है। यहाँ पर with मीन्स क्या होता है? से, with मीन्स से। इसी को देख लेते हैं साथ के संबंध में क्या होता है। with मीन्स साथ आएगा तो उसका प्रयोग कैसे करना है। जब दो वस्तु या व्यक्ति एक दूसरे से मिलें अर्थात उनका संयोग होता है, तब वहाँ पर हम लोग with का प्रयोग करते हैं। क्या? जब दो वस्तुएं या दो व्यक्ति आपस में मिलें तो वहाँ पर भी हम लोग with का प्रयोग करते हैं। जैसे I shall go there with Mohan, I shall go there with Mohan. यहाँ पर आई और मोहन दोनों साथ साथ जाएंगे ना, तो देखिए यहाँ पर with मोहन लिखा हुआ है, मैं वहाँ मोहन के साथ जाऊँगा। यहाँ पर with मीन्स क्या आ रहा है हिंदी अर्थ? साथ आ रहा है। I shall go there with Mohan, मैं वहाँ मोहन के साथ जाऊँगा। ठीक है, within का प्रयोग कहाँ पर करते हैं? within का प्रयोग जानना भी ज़रूरी है। जैसे within मीन्स होता है में ही या के अंदर। within दी हुई अवधि के समाप्त होने से पूर्व, दी हुई अवधि के समाप्त होने से पूर्व कार्य को संपन्न कर लेना अगर हो रहा है, वहाँ पर हम लोग within का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं दो घंटे के अंदर आ जाऊँगा, I shall return within two hour. यहाँ पर देखिए मैं I shall return within a month, मैं एक महीने के अंदर या एक महीने के भीतर ही वापस आ जाऊँगा, मैं एक महीने में ही वापस आ जाऊँगा, तो जाएगा I shall return within a month, मैं एक महीने में वापस आ जाऊँगा, अर्थात एक महीने के अंदर आ जाऊँगा। जैसे मैं दस मिनट में आ जाऊँगा, I shall come within ten minute, मतलब मैं दस मिनट के अंदर आ जाऊँगा। या फिर I shall come in ten minute, तो मतलब मैं दस मिनट में आऊँगा या दस मिनट के बाद आऊँगा, दस मिनट से पहले नहीं आऊँगा। तो within का प्रयोग करना मीन्स क्या, के अंदर या समयावधि के अंदर ही वह वहाँ पर काम पूरा कर लेगा। और इन का प्रयोग अर्थात समयावधि तक पूरा कर लेगा या थोड़ा समय भी लग सकता है, ठीक है ना। तो ये था स्टूडेंट्स आपका preposition, जिसमें हम लोगों ने use of over, use of into, use of to, use of by, use of with और यूज़ ऑफ within का अध्ययन किया। तो स्टूडेंट्स आज के लिए पर्याप्त है। नेक्स्ट की वीडियो में हम लोग आफ्टर, बिफोर, टिल और फ्रॉम का प्रयोग करना सीखेंगे। तब तक के लिए thanks for watching the video. जय हिंद, वंदे मातरम।